आप सभी का आज के हमारे इस ई व्याख्यान में हार्दिक स्वागत व अभिनंदन है। आज के हमारे इस ई व्याख्यान का अध्ययन विषय है भारतीय चित्रकार, मूर्तिकार व छापाकार सोमनाथ होर। सोमनाथ होर का जीवन काल 1921 से लेकर 2006 ईस्वी रहा। सोमनाथ होर का जन्म 1921 ईस्वी में चटगांव, बांग्लादेश में हुआ था। वह मृत्यु 2006 ईस्वी में शांति निकेतन, कोलकाता, भारत में हुई। सोमनाथ होर एक सुप्रसिद्ध भारतीय मूर्तिकार, चित्रकार और छापाकार थे। उनके रेखाचित्र, मूर्तियाँ और छापा या प्रिंट बीसवीं शताब्दी के बंगाल के प्रमुख ऐतिहासिक संकटों और घटनाओं की मूर्त अभिव्यक्ति थे। आप उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी के बंगाल अकाल से उद्वेलित रहे। सोमनाथ होर ने कलकत्ता के government college of art and craft में अध्ययन किया। वह लिथोग्राफी और इंटोगिलियो सीखा। उन्हें 1950 के दशक तक भारत के सबसे प्रमुख प्रिंट मेकर्स में से एक माना जाता था। सोमनाथ होर ने अपने स्वयं के विभिन्न प्रिंट मेकिंग तकनीकों का आविष्कार किया और उन्हें विकसित किया, जिसमें उनकी पल्प प्रिंट यानी फफूंद लुगदी प्रिंट तकनीक भी शामिल थी। भावाभिव्यक्ति को आपने बंगाल दुर्भिक्ष के आसपास ही मानव अति जंजरों व जख्मों के रेखांकन द्वारा अंकित किया। यह आकार यह आकार आपकी संपूर्ण कला यात्रा में यथार्थवादी व अमूर्तवादी दोनों आकारों में परिलक्षित होते हैं। सोमनाथ होर ने प्रयोगवादी छापा चित्रकार रहे तथा सभी तकनीकों में कार्य किया। Somnath Hore Delhi college of art में ग्राफिक विभागाध्यक्ष तथा एम एस विश्वविद्यालय बड़ौदा व कला भवन शांति निकेतन में विजिटिंग प्रोफेसर कला के रहे। आपने government college of art and draftsmanship में व्याख्याता पद पर भी कार्य किया। मूर्ति शिल्प माध्यम को आपने बहुत बाद में अपनाया। आपके चित्र तथा छापा चित्रों पर राष्ट्रीय पुरस्कार मिले। आप वस्तुतः चित्र, छापा चित्र व मूर्ति शिल्प में अपनी अभिव्यक्ति का उचित माध्यम खोजते रहे तथा इस प्रयास में आप छाता, छापा चित्रकार के रूप में अधिक पहचाने गए। गत चालीस वर्षों से आप समकालीन छापा चित्र परिदृश्य में सर्वोपरि रहे।
तथापि पचास के दशक में सोमनाथ होर ने अपने मूर्ति शिल्पों में रुचि दिखाकर अपना सृजन क्षेत्र विस्तृत किया। आपने लास्ट वैक्स प्रोसेस के माध्यम से व्यथित व वियतनाम के स्वतंत्रता संग्रामियों को तराशा है। आप कांस्य ढलाई की पद्धति में आर्मेचर यानी प्रारंभिक ढांचा, हवा से बने बनने वाले छेद, इधर उधर से निकले व टूटे पाइप, पशु व मानवों के अस्थि पंजरों का निर्माण करते हैं। सोमनाथ होर मेटल शीट को त्वचा के रूप में फैलाते हैं। इससे मूर्ति शिल्प जीवंत व स्फूर्तिवान हो उठते हैं। आप छापा चित्रण की तरह मूर्ति शिल्पों में भी आधुनिक तथा समकालीन हैं और आप विश्व भारती शांति निकेतन में रहकर निरंतर सृजन करते रहे। भावप्रवण मानवीय अभिव्यक्ति के लिए लय तथा रूपाकारों का समुच्चय उन्हें बहुत ज़रूरी लगता है। मूर्तिकला की दृष्टि से उनके काम की गुणवत्ता उनके द्वारा माध्यम के प्रति लगाव व प्रतिपादन कौशल में प्रकट होती है। सोमनाथ होर पूरे आवेश तथा समझदारी से स्वयं को अभिव्यक्त करते हैं और भरे हुए तथा खाली, वृत्ताकार तथा त्रिकोणीय, उभार तथा अपगमन, रूपाकार तथा खोखला चित्राकाश या ऋणात्मक आयतन के परस्पर संबंधों पर आप अपनी कलाकृतियों में गौर करते हैं। होर ने कागज़ पर प्रतीकात्मक वुंड्स यानी जख्म का सृजन कर जब किया और कांस्य में वुंड्स का निर्माण किया। भूखे तथा निराश्रित लोगों के प्रति उनकी करुणा की अंतर्धारा छापा चित्रों की अपेक्षा मूर्ति शिल्पों में कहीं अधिक गति से बहती दिखाई देती है। सोमनाथ होर की प्रमुख कलाकृतियों के शीर्षक हैं घाव यानी वुंड्स या जख्म श्रृंखला। यह पल्प प्रिंटिंग माध्यम में प्रिंट मेकिंग की एक श्रृंखला है। महिला का कांस्य शिल्प है। दी हैंगिंग माँ व बच्चे का मूर्ति शिल्प है। खंजनी वादक, श्वेत व श्याम, उड़ान उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी और अनेक शीर्षक विहीन कृतियाँ इत्यादि व अन्य महत्वपूर्ण सृजन कार्य प्रमुख हैं जो आपके कलात्मक कौशल को पहचान देते हैं। सोमनाथ होर को भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। 2004 में ललित कला रत्न पुरस्कार ललित कला अकादमी नई दिल्ली नई दिल्ली द्वारा सोमनाथ होर को सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में गगन अवनी अवार्ड कोलकाता से इनको सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में प्रोफेसर एमेरिटस शांतिनिकेतन कोलकाता द्वारा आपको सम्मानित किया गया और 1977 ईस्वी में L N Gupta memorial award से सोमनाथ होर को सम्मानित किया गया। उन्नीस में ड्रीम के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार ग्राफिक्स के क्षेत्र में आपको मिला, जो ललित कला अकादमी नई दिल्ली ने आपको प्रदत्त किया। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में ग्राफिक्स के क्षेत्र में आपको राष्ट्रीय पुरस्कार मिला, a birth of a white rose नामक चित्र श्रृंखला पर ललित कला अकादमी नई दिल्ली ने आपको इस पर सम्मानित किया। 1960 ईस्वी में साथियों के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पेंटिंग ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा आपको प्रदत्त किया गया। सोमनाथ होर की कला सहभागिता 1968 में ग्राफिक्स कला पोलैंड के वार्सा बेनेले में आपने सहभागिता की। 1968 विश्व कला ललित कला अकादमी नई दिल्ली के प्रथम त्रिवेणी में आपने सहभागिता की। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में international association of plastic artist artists प्रदर्शनी टोक्यो और कोलकाता में आपने सहभागिता की। उन्नीस सौ तिरसठ साओ पाउलो बियानाले ब्राज़ील में आपने सहभागिता की। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में वेनिस के बियानाले इटली में आपने सहभागिता की। 1960 में Lugano international graphics biennale Switzerland में आपने सहभागिता की। सोमनाथ होर की प्रमुख एकल प्रदर्शनियाँ। उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में इंगुइस एब्जर्ड द विंडो मुंबई में। उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में आपकी एकल प्रदर्शनी कांस्य शीर्षक से centre for international modern art gallery Kolkata में आयोजित हुई। उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में मेघाव सोमनाथ होर के कांस्य चित्र और प्रिंट कोलकाता सुख सागर गैलरी कोलकाता में आयोजित हुई। उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में आपकी चित्र प्रदर्शनी मूर्तियाँ और रेखा चित्रों पर आधारित कला यात्रा द्वारा आयोजित सिस्टर्स आर्ट गैलरी बेंगलोर में आयोजित हुई। उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में कुनिका कैमोल्ड गैलरी नई दिल्ली में, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में कोलकाता में और उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में नई दिल्ली में, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में नई दिल्ली में, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में नई दिल्ली में, उन्नीस सौ इकसठ और बासठ ईस्वी में कोलकाता में, उन्नीस सौ साठ ईस्वी में नई दिल्ली में, उन्नीस सौ सत्तावन और अट्ठावन ईस्वी में कोलकाता इत्यादि आपकी प्रमुख एकल चित्र प्रदर्शनियाँ रही। आप अपनी कला के माध्यम से सर्वहारा वर्ग के संघर्ष को जीवंत करते रहे। आपकी कला जो माध्यम है उनमें विविधता रही, जो आपके जीवंत व्यक्तित्व का परिचय परिचायक रही। सोमनाथ होर ने अपने मूर्ति शिल्पों में भी उतने ही अधिक आधुनिक हैं जितने वह ग्राफिक्स कृतियों में थे। यहाँ वह समकालीन कलात्मक चित्र भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। वह कला के रहस्य में द्वैत का सृजन करते हैं, रूपाकार तथा विषय वस्तु का द्वैत, ताकि प्रभावशाली अभिव्यक्ति की जा सके। वह अपने अभिप्रायों को मानव तथा पशु के बीच अपनी चिर परिचित शैली में व्यक्त करते हैं, जैसा कि मदर एंड चाइल्ड, माँ और बच्चे, या हॉन्टेड यानी घाव मूर्ति शिल्पों में इन्होंने किया। इनके कांस्य मूर्ति शिल्प जो पारदर्शी मूर्ति शिल्प या रिक्त स्थानों से युक्त मूर्ति शिल्प हैं, दर्शक की स्मृति में बार बार आकर उसकी चेतना का अंश बन जाते हैं। सोमनाथ होर ने अपने माध्यम ढलाई का लास्ट वैक्स प्रोसेस का प्रयोग मेहनत कश लोगों की व्यथा का चित्रण करने में बड़े प्रभावशाली तरीके से करते हैं। वह अपने रूपाकारों वह अपने रूपाकारों की व्याख्या का चित्रण करने में बड़े प्रभावशाली वह अपने रूपाकारों की सिद्धि मूलतः माध्यम के स्तर पर ही कर लेते हैं। मोम की पट्टियों, सलाखों और उनके घुमावों द्वारा दरारें तथा जलने के दाग कांस्य की ढलाई में आ जाते हैं। उभारों तथा अपगमनों के स्पष्ट पैटर्न और टूटन वाले धरातलों की लय से उनके मूर्ति शिल्पों में स्फूर्ति आ जाती है। धातु के कोमल प्रतिबिंबों तथा छदिमा यानी पैटीना से उनमें विविधता भी जुड़ जाती है। इस तरह से हम देखते हैं कि सोमनाथ होर का कलात्मक कृतित्व और व्यक्तित्व भारतीय कला के लिए अविस्मरणीय है। इनकी देन भारतीय कला को महत्वपूर्ण है। ये भारतीय कला के लिए एक आधार स्तंभ रहे और ऐसे इस महान व्यक्तित्व के धनी सोमनाथ होर का 2006 ईस्वी में शांति निकेतन कोलकाता में निधन हो गया।
इस ई व्याख्यान के माध्यम से आपने सोमनाथ होर के व्यक्तित्व व कृतित्व को सहज ही समझने का सफल प्रयास किया। आप सभी को शुभ दिवस एवं धन्यवाद। शुभ दिवस।